हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे kitchen में। दोस्तों, gajar ka halwa हो या सूजी का, हम अक्सर इसे घर पे बनाते ही रहते हैं, पर आज हम गाजर और सूजी को मिला के बहुत ही लाजवाब unique फ्लेवर में ये रसीला हलवा बनाएंगे। एक बार इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। इसको बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी बन जाता है। इसको बनाने में बस आपको 10 से 12 मिनट लगेगा और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच घी गरम किया है और इसमें मैंने कुछ ड्राई फ्रूट डाल के इसे भून लिया है। तो लो फ्लेम में हमें इसे भूनना है। मैंने काजू, बादाम और किशमिश लिया है। आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं और बिना ड्राई फ्रूट्स के भी आप इसको बना सकते हैं। तो मैंने इसे अभी काटा नहीं है, भूनने के बाद थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब हम इसको काट लेंगे। तो ये भुन गया है और ये जो बचा हुआ घी है इसी में हमें सूजी को भूनना है। तो मैंने एक कप बारीक वाली सूजी लिया है और इसे हमें लो फ्लेम में भूनना है। तो बहुत ज़्यादा घी में हमें इसे नहीं भूनना है, सिर्फ एक चम्मच घी ही चाहिए हमें इसको भूनने के लिए। तो मैंने लो फ्लेम में इसको चलाते हुए चार से पाँच मिनट तक भूना है ताकि ये जो सूजी है वो अंदर से भी अच्छे से भुन जाए और इसका कलर ज़्यादा चेंज ना हो। तो ये देखिए सूजी भुन गया है, मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। वापस से मैंने उसी कढ़ाई में एक चम्मच घी और लिया है और अब हम इसमें गाजर भूनेंगे। तो मैंने दो कप कद्दूकस किया हुआ गाजर लिया है। इस गाजर को मैंने बारीक घीस घीस लिया है और इसे भी अब हमें चलाते हुए भूनना है। तो इसको हम मीडियम फ्लेम में लगातार चलाते हुए भून लेंगे। इसको भी भूनने में चार से पाँच मिनट लगता है ताकि गाजर का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और जो गाजर है वो एकदम इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाए। तो ये देखिए पाँच मिनट तक मैंने इसे चलाते हुए भूना है और इससे घी अलग होने लगा है, यानी कि हमारा जो गाजर है वो एकदम अच्छे से अब भून गया है। तो इस गाजर को भी हमें निकाल लेना है, सूजी के साथ ही हम इसको निकाल के रख लेंगे और वापस से हम इसी कढ़ाई को गैस पे फिर से रखेंगे और इसमें डालेंगे तीन चौथाई कप चीनी। और मैंने एक कप सूजी लिया था तो हम तीन कप इसी कप से तीन कप पानी लेंगे। तो चीनी कम या ज़्यादा, अगर आपको मीठा थोड़ा ज़्यादा पसंद है तो आप एक कप चीनी ले सकते हैं, वरना तीन चौथाई कप चीनी में ये हलवा परफेक्ट बनता है। तो चीनी को चलाते हुए हमें आ, मिला लेना है और जब पानी और चीनी में उबाल आ जाए तो इसमें मैंने थोड़ा सा केसरी कलर डाला है ताकि थोड़ा हलवे में अच्छा कलर आ जाए, पर ये एकदम ऑप्शनल है, आप इसको स्किप कर सकते हैं। और इसे हमें चाशनी नहीं बनाना है, बस मैंने इसे दो मिनट तक उबाल लिया था और अब हम इसी में अपना सूजी और जो गाजर हमने भून के रखा था उसको भी डाल देंगे और इसको अच्छे से चला लेंगे। गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे और इसे दो से तीन मिनट तक या पानी के सूख जाने तक हम इसको पकाएंगे। तो यह मैंने तीन मिनट तक ढक के इसे छोड़ दिया था और हमारा जो हमने पानी डाला था वो सारा सूजी ने सोख लिया है। तो एक बार और अच्छे से हम चला देंगे इसको। अब हम इसमें डालेंगे ये एक कप दूध है और इस दूध में मैंने थोड़ी मलाई भी लिया है, इससे हलवे में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इलायची का पाउडर डालेंगे और हमने जो काजू और बादाम किशमिश रखा था भून के उसे भी थोड़ा काट लिया है मैंने और इसमें डाल दिया है। अच्छे से मिला लेंगे सारी चीज़ों को और इसे फिर से हमें लो फ्लेम में दो मिनट के लिए ढक देना है। तो दो मिनट बाद ढक्कन हटा के आप देख सकते हो कितना अच्छा बना है हमारा हलवा। हमने लास्ट में एक चम्मच और घी डाला है, तो टोटल हमने इसमें तीन चम्मच घी ही डाला है। और एक बार और अच्छे से चलाते हुए हमने इसे दो मिनट तक अच्छे से घी के साथ भून लिया है ताकि हलवे में अच्छी शाइनिंग आ जाए और हलवा एकदम परफेक्ट दिखे। तो ये हलवा एकदम रेडी हो गया है। दस से बारह मिनट लगता है इसको बनाने में और ये बहुत ही टेस्टी होता है। आप एक बार इस हलवे को ज़रूर ट्राई करिएगा। जब आपको गाजर का हलवा खाने का मन करे और टाइम कम हो तो आप एक बार इस तरीके से बनाइएगा। ये बहुत ही लाजवाब लगता है और ये इतना टेस्टी होता है कि ये आपकी फेवरेट हो जाएगी। तो चलिए अब हम इसको परोस लेते हैं और एकदम परफेक्ट दानेदार हमारा हलवा रेडी हुआ है। तो अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक मिलती रहे।